तो अनुपमा सीरियल को तो आप जानते ही होंगे। तो अनुपमा सीरियल के आज के एपिसोड की शुरुआत कैसे होती है, हम आपको बताते हैं। रूपाली गांगुली स्टारर अनुपमा शो इस समय काफ़ी फ़ेमस है और काफ़ी टीआरपी नंबर वन पर चल रहा है। शो में अनुज और अनुपमा की लव स्टोरी और दूरियाँ फैंस को एक्साइटेड कर रखी है। अनुज और अनुपमा एक होने वाले हैं, लेकिन मेकर्स ने इसमें काफ़ी ट्विस्ट डाले हैं। ऐसे में क्या कुछ आज रात के एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा, हम आपसे चर्चा करते हैं। अनुपमा के आज के एपिसोड में आप यह देखेंगे कि अनुपमा बहुत बेसब्री से अनु अनुज का इंतज़ार कर रही होती है। पूरे परिवार में जश्न का माहौल है, पूरा घर सजा हुआ है और अच्छे अच्छे पकवान बनाए जा रहे हैं। अनुपमा खुद अपने हाथों से अनुज के लिए पकवान बना रही है और सोच रही है कि अनुज उसके साथ ही घर पर है। दोनों के बीच की प्यारी बातचीत भी देखने को मिलती है, जो सपना ही होती है, हकीकत कुछ और होती है। वहीं दूसरी ओर अनुज घर से निकल चुका है और कार में बैठा है। कार में बैठे बैठे अनुज भी अनुपमा के सपने बुन रहा है और यहाँ भी दोनों के बीच में क्यूट बातचीत और रोमांटिक अंदाज दिखता है। दोनों का ये रोमांस बहुत प्यारा होता है और दर्शकों के दिल को छू जाता है। हालाँकि ये भी अनुज का ही सपना होता है, वो भी हकीकत नहीं होता। कार में बैठे अनुज को बार बार माया फ़ोन करेंगी, लेकिन अनुज फ़ोन कट कर देता है। इन सबसे अलग अंकुश अधिक में बातचीत होगी, जहां अंकुश अधिक को समझाएगा कि अपनी मेहनत से बड़ा कोई सुकून नहीं है और उसकी दीदी जो रास्ता उसे दिखा रही है उस पर वो अकेला रह जाएगा। अंकुश कहेगा कि उसे इस बात का एहसास हो गया है कि अनुज ने उसके लिए क्या कुछ किया है। तभी वहां बरखा आ जाएंगे और कहेंगे कि पाखी गलत नहीं है और अनुज की तारीफ करते हुए खुद को गलत बताएंगे। बरखा के इस रंग को देख अंकुश भी हैरान रह जाएगा। वहीं घर में वनराज कहेगा कि माया ने अनुज को अपने माया जाल से कैसे निकलने दिया। माया की आंखों में मैंने पागलपन देखा था और वो पागलपन से छूटना मुश्किल है। इस पर वनराज कहेगा कि कहीं माया का प्यार भी अनुपमा की तरह तो नहीं और उसने अनुज को जाने दिया हो। लेकिन वनराज की माया अनुपमा नहीं है, वो बलिदान नहीं बल्कि चढ़ाने वालों में से है। तभी वनराज के पास एक फ़ोन आएगा और उसके एक्सप्रेशन चेंज हो जाएंगे। इसके बाद वनराज कहता है कि अनुपमा के घर चलते हैं। अनुपमा के घर में खूब तैयारियां और खुशियां चल रही हैं। तभी वहां पर अंकुश अधिक और बरखा पहुंच जाते हैं, जिन्हें देखकर सभी लोग हैरान और आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि आखिर बरखा कहाँ से आई। धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना न भूलें। हम आपको ऐसे ही नए अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।